हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर फिर से। और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं Chandigarh का जो mayor election हुआ था उसके बारे में। काफ़ी चर्चा में है मामला पिछले कुछ दिनों से, और हमको एक बार फिर से न्यायिक सक्रियता देखने को मिली है। Supreme Court ने फिर से कमाल कर दिया। ठीक, अभी कुछ ही दिनों पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की Electoral Bond Scheme को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया था, और फिर मंडे को देखते हैं कि एक और मामला उसकी नज़र में आता है और उसको तत्कालीन प्रभाव में लेते हुए रिटर्निंग ऑफिसर को अपने सामने प्रस्तुत करते हुए, और जो संदेह स-, Supreme Court के मन में था इलेक्शन को लेकर, उसकी तस्वीर पूरी तरीके से साफ कर दी और उस उम्मीदवार को विजयी घोषित किया जो पहले हार चुका था। Mayor election की बात हो रही है जो Chandigarh में 30 जनवरी को हुए थे। तो उसी के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। चर्चा काफ़ी जोरों पे है और Supreme Court ने किस तरीके से सक्रियता दिखाते हुए article 142 का प्रयोग किया है और फैसला सुनाया है। ठीक है, तो ये जो न्यूज़ मैंने ली है ये तो ली है इंडियन एक्सप्रेस से, अ, कल के न्यूज़पेपर की ये न्यूज़ है। Bring ballot papers to court, ऐसा कहा Supreme Court ने। थ्री जज bench presided by Chief Justice of India DY Chandrachud, Justice J B Padriwala and Justice Manoj Mishra. अर्थात ये तीन, अ, जजेस की बेंच थी जिन्होंने इस पर कार्रवाई करी और रिटर्निंग ऑफिसर को अपने सामने प्रस्तुत किया। वो सारी रिकॉर्डिंग्स फिर से देखी गई जिसमें लगातार संदेह की स्थिति में बनते जा रहे थे रिटर्निंग ऑफिसर anilmasih की तस्वीर आपने पिछले कई दिनों से अपनी न्यूज़ चैनल्स में देखी होगी। ये हैं anilmasih रिटर्निंग ऑफिसर, जिसनो, जिनको ये कमान सौंपी गई थी चुनाव साफ सुथरे ढंग से कराने की। अब ये लगातार चोरों की तरह बार-बार कैमरे की तरफ देख रहे हैं, कैमरा सही ढंग से काम कर रहा है या नहीं, लेकिन कैमरा बिल्कुल सही ढंग से काम कर रहा था और इतना अच्छी तरीके से काम कर रहा था कि इन, इस चीज़, इन एक्टिविटीज़ की नज़र Supreme Court तक पहुंच गई और Supreme Court ने हाजिर करवा लिया इनको कल। और इनके समर्थन में जो वकील रखे गए थे उनसे पूछताछ की गई लंबी तो लंबी चौड़ी, मुकुल रोहतगी जो कभी सॉलिसिटर जनरल रहे थे, तो सरकार ने इनके बचाव पक्ष में उनको रखा था। लेकिन जो भी दलील प्रस्तुत करी गई सॉलिसिटर जनरल के द्वारा भूतपूर्व, उससे संतुष्ट नहीं हुए Supreme Court के जजेस और उन्होंने कोर्ट में पहली बार एक तरीके से कह सकते हैं कि गिनती हुई है पोल्स की, और जो आठ पोल्स में जो संदेह दिखाई दे रहा था उसके आधार पर कुलदीप कुमार को, जो आप और कांग्रेस के क्या थे अलायंस के जो मेयर प्रत्याशी थे, उनको विजित घोषित कर दिया गया। ये एक ऐतिहासिक फैसला है, ऐतिहासिक, पहली बार ऐसा हुआ है कि कोर्ट में कोई बंदा जीता है जाकर इस तरीके से। बाकी फ्लोर टेस्ट तो होते रहते हैं, ठीक है। तो ये हैं anilmasih. अब इन पे क्या कार्रवाई होगी आगे ये तो हम नहीं जानते, लेकिन इनको तलब कर लिया गया है, पूछताछ होगी, किसके प्रभाव में थे, किसके दबाव में ये ऐसा कर रहे थे, क्यों एक्स का साइन बना रहे थे और क्यों अपनी शक्ति का दुरुपयोग कर रहे थे, इस तमाम सवाल इनसे पूछे जाएंगे। आगे देखते हैं इसमें क्या होता है। फिलहाल हमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये समझना चाहिए कि article 142 क्या चीज़ है और इसका इस्तेमाल Supreme Court किस तरीके से करती है, कब कब किया है, ये सारी बातें हमको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो हम Supreme Court के बारे में ही जान लेते हैं कि ये हमारे संविधान में जो यूनियन Judiciary है उस पर, उसके टॉप में आती है, ठीक। तो article 124 से लेकर 147 के बीच में जो आर्टिकल्स हैं हमारे संविधान में, उस सब का संबंध किस चीज़ से है? Supreme Court से है, ठीक। तो एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी नहीं है कि यही वाला आर्टिकल इंपॉर्टेंट है क्योंकि चर्चा में इसलिए। अब Supreme Court के लगभग सारे आर्टिकल्स आपको देखने पड़ेंगे एक बार, सारे नहीं भी तो कुछ इंपॉर्टेंट्स, जैसे कि 124 as a court of record है ना, और एडहॉक जजेस क्या होते हैं, किस आर्टिकल यूज़ करके राष्ट्रपति Supreme Court से सलाह मशवरा कर सकता है, article 143 है जैसे। article 142 से पहले का आर्टिकल, article 141 क्या है, जुडिशियल रिव्यू किसे कहते हैं। तो ये जो तमाम आर्टिकल दिए गए हैं 124 से लेकर 147 के बीच में, इनमें सभी अब इम्पॉर्टेंट हैं, ख़ास तौर पे वे जिसका मैंने नाम अभी लिया, ठीक है। तो एग्जामिनेशन को ध्यान में रख के अब ये पूरे पूरे जो हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुके हैं आपके लिए। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि यहीं से उठ के आ जाए, इसमें जितने भी आर्टिकल्स दिए गए हैं सारे आ सकते हैं, ठीक। अच्छा, तो article 142 आप आखिरकार है क्या? article 142 Supreme Court को डिस्क्रिशनरी पावर देता है, ये पता लगाने की कोशिश करता है कि कंप्लीट जस्टिस दिया जाए जहां पर उसको संदेह लगता है, क्योंकि कानून तो हमारे बनते हैं संसद में या विधानसभाओं में, लेकिन कानून के रक्षक के रूप में कौन मौजूद है? Judiciary मौजूद है। केंद्र स्तर पर Supreme Court है और राज्य स्तर पर कौन है? हाई कोर्ट है, ठीक। तो 142 Supreme Court को एक तरीके से कह सकते हैं कि डिस्क्रिशनरी पावर देता है, ठीक, और वो उस पावर का इस्तेमाल कर सकता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्थिति में। तो ज़रूर ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्थिति ही रही होगी कि Supreme Court ने इसको संज्ञान में लिया और तुरंत प्रभाव से इसको अपने सामने सारी चीज़ें करवाई। ठीक, बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है। ये है article 142 जैसा कि संविधान में लिखा हुआ है, enforcements of decrees and orders of the Supreme Court and orders as to discovery etcetera. ये तो संवैधानिक भाषा है, ठीक है। तो इसको ज़रा सरल भाषा में ये समझ सकते हैं आप कि article 140 का प्रयोग Supreme Court ने इस मामले में किया और उसको लग रहा है कि ये लोकतंत्र की, लोकतंत्र के साथ खिलवाड़ हो रहा है, जो प्रत्याशी जीत रहा था उसको हरवाया जा रहा है। इस प्रकार की चीज़ें Supreme Court की नज़र में आई और Supreme Court ने तत्कालीन इस आर्टिकल का प्रयोग करके उस पूरी प्रक्रिया को ही रोक दिया और उसने Supreme Court ने दोबारा इलेक्शन कराने की कोई बात नहीं करी। जो इलेक्शन हो चुके थे उसी की दोबारा से गिनती की जाएगी, ये सारी बातें Supreme Court ने करी। तो काफ़ी लंबी चीज़ें, लंबी चौड़ी चीज़ें कल हमको देखने को मिली Supreme Court के अंदर। तमाम अमला लगा हुआ था वहाँ पर, anilmasih वहाँ मौजूद थे अपने जजेस के साथ, सॉरी अपने वकील के साथ, और बचाव पक्ष का वाला वकील भी रहा होगा। ठीक, तो क्या इससे पहले Supreme Court में ये मामला पहुँचने से पहले क्या कुलदीप कुमार ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा नहीं खटखटाया होगा? ज़रूर खटखटाया होगा, लेकिन हरियाणा और पंजाब की हाई कोर्ट ने उस फैसले को कह सकते हैं कि उस याचिका को संज्ञान में लेने से ही इनकार कर दिया। तभी कुलदीप कुमार कहाँ गए होंगे? Supreme Court. और Supreme Court ने ही कह सकते हैं कि हाई कोर्ट को फिर से आईना दिखाया, कई बार दिखाया है, और कह सकते हैं कि इसमें Supreme Court ने खुद अपना एक कदम आगे बढ़ाकर इस फैसले को अपने हाथों में लिया और लोकतंत्र की हत्या होने से बचाया है। ऐसे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं न्यूज़पेपर्स में। ठीक, तो हमें ये भी जानना होगा क्या article 142 का प्रयोग Supreme Court मनमाने तरीके से कर सकती है, जब मन चाहे तब कर सकती है? तो ऐसा नहीं है। ऐसा करने से Supreme Court को बचना चाहिए। ऐसे भी फैसले लिए गए हैं, सन उन्नीस सौ पचानवे में लिए गए हैं, Supreme Court के द्वारा ही लिए गए हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन जब आए तभी इन आर्टिकल्स का प्रयोग किया जाए, नहीं तो क्या होगा? नहीं तो तुम जो कानून के रक्षक हो, तुम कानून बनाने वाले की श्रेणी में आ जाओगे ना, तो फिर विधायिका, विधानसभाएँ और फिर संसद क्या करेगी फिर? देखिए, कानून बनते हैं भारत के स्तर के संसद में बनते हैं और राज्य के स्तर पर कहाँ बनते हैं? विधानसभाओं में बनते हैं। तो ये चीज़, ये पॉइंट बहुत जानना ज़रूरी है हमारे लिए कि कानून बनाने वाली संस्था कौन सी है? संसद, विधानसभाएं, ठीक, और उसका रक्षक कौन है? विधा न्यायपालिका। तो ये जो डिबेट है विच सुपीरियर, लेजिस्लेटिव और कोर्ट, ये विवाद का मुद्दा अभी भी बना ही हुआ है।
तो इस आर्टिकल का प्रयोग जो Supreme Court ने आज किया, हम कह सकते हैं कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन आने पर ही किया होगा, लेकिन बार बार नहीं कर सकता, क्योंकि ये क्या मान लिया जाएगा, उल्लंघन मान लिया जाएगा किसी खास चीज़ का। और ऐसे में अगर Supreme Court अपने दायरे से बाहर आकर कई बार फैसले सुनाए तो हम कह सकते हैं कि एक महाभियोग की भी प्रक्रिया होती है, Supreme Court के जज के अगेंस्ट चलाई जा सकती है। फिलहाल इस केस में तो ऐसा नहीं होगा क्योंकि साफ साफ Supreme Court को नज़र आया और उसने वो काम किया। ठीक है, तो जो डिबेट है आ, कौन सी, judiciary versus judiciary versus legislative, ये आज की नहीं बड़ी पुरानी बहस है। ठीक, एक तरीके से कह सकते हैं चेक एंड बैलेंस वाली बात है, कहीं कहीं पर वो हावी हो जाती है, कहीं कहीं पर ये हावी हो जाती है। फिलहाल आज तो Supreme Court हावी नज़र आ रही है। ठीक है, ना सिर्फ इन्होंने हाई कोर्ट को आईना दिखाया, जबकि सरकार को भी आईना दिखा दिया है कि मनमाने तरीके से आप इस तरीके से चुनाव नतीजे अपने पक्ष में नहीं ले सकते, ये दिखा दिया है। Electoral Bond वाले केस में भी एक तरीके से कह सकते हैं कि झटका दिया है मौजूदा सरकार को। ठीक है, तो ये कुछ बड़े ही ऐतिहासिक फैसले माने जा रहे हैं। Supreme Court ने बड़ा एक्टिव नज़र आ रहा है Supreme Court आजकल, और इससे सरकार थोड़ा क्या है, बैकफुट में नज़र आ रही है। ठीक, तो Judiciary वर्सेस लेजिस्लेटिव जो है ये आज से नहीं, काफ़ी पहले से ही क्या है, चर्चा में रहता है कि क्या सुपीरियर है। लेकिन अगर प्रजातंत्र को बचाना है, संविधान के जो मूल्य हैं उनकी रक्षा करनी है, तो Supreme Court हमेशा आपके सामने, हमेशा आपके साथ नज़र आएगा। ठीक, तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट इवेंट हमको पिछले दो तीन दिनों में देखने को मिला। मामूली सा चुनाव, एक मेयर के इलेक्शन में इस प्रकार की भी धांधलेबाजी हो सकती है, ये कैमरा होने की वजह से हमारे सामने आई और नामालूम अंदर खाने में क्या-क्या होता होगा हम नहीं जानते। ठीक है, फिलहाल उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में सब कुछ ठीक होगा और इस तरह के, इस तरह की घटनाएं हमको फिर से देखने को नहीं मिलेगी। तो एग्जामिनेशन के लिए मैंने आपको बताया कि article 124 से लेकर 147 के बीच में जो आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं या इससे पहले कोई क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जुडिशियल रिव्यू के बारे में पता कर सकते हैं, तमाम क्वेश्चन बनने की संभावना यहाँ से हो जाएगी। तो एग्जामिनेशन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो इस खबर का पीछा कीजिए, अखबार पढ़िए, न्यूज़ चैनल्स देखिए, ठीक है, और अपने विवेक का भी प्रयोग कीजिए कि क्या सही हो रहा है और क्या गलत हो रहा है। ठीक है, बने रहिए studyforcivilservices के साथ और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.